नमस्कार साथियों, law order and civil rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। साथियों, हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं ugc net june 2019 जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा आयोजित किया जा रहा है। और यहाँ पर देखिए N T A net N I C dot in में जब आप इसको ओपन करेंगे तो ये करंट इवेंट्स दिखाई देगा आपको। Information bulletin UGC NET June 2019, public notice UGC NET June 2019। जब हम इसको ओपन करके देखते हैं तो ये नोटिफिकेशन जारी हो, हुआ है। पब्लिक नोटिस को देख लीजिए, ये 1 मार्च 2019 का पब्लिक नोटिस है और आज 28 फरवरी 2019 है और आज जारी कर दी गई है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ये हिं-, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है और हिंदी में भी लिखा हुआ है, तो हम आपको जो है हिंदी वाला पढ़ के सुना दे रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये कह रहा है यूजीसी राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा ugc net june 2019 सार्वजनिक सूचना। राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी की स्थापना मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा एक स्वतंत्र स्वायत्त आत्मनिर्भर स्वपोषित प्रमुख परीक्षा संगठन के रूप में की गई है। ugc net, नेट परीक्षा के संचालन का कार्य भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी को सौंपा गया है। एनटीए द्वारा सहायक प्रोफेसर अथवा कनिष्ठ शोध फेलोशिप एवं सहायक प्रोफेसर के लिए आगामी ugc नेट का संचालन 20 जून से 28 जून तक किया जाएगा। परीक्षा में निम्नानुसार दो प्रश्न पत्र होंगे। पहला प्रश्न पत्र 100 अंक का होगा और 50 प्रश्न पूछे जाएंगे, और दूसरा प्रश्न 200 अंक का होगा और 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि 150 प्रश्न है और उसके लिए 3 घंटे का समय दिया जाएगा, वो भी 9:30 बजे से अपराह्न 12:30 बजे तक, यानी कि समायोधि द्वितीय पा-, पाली, ये प्रथम पाली हुआ, ये द्वितीय पाली है, 3 घंटे का होगा, 2:30 बजे से 5:30 बजे तक यहाँ पर दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए दो पाली में हो रहा है। प्रथम पाली जो है जैसे दिसंबर 2018 में आयोजित हुआ था वही समय है, यानी कि 9:30 बजे से 12:30 बजे तक और फिर 2:30 बजे से 5:30 बजे तक, लेकिन एक साथ होगा, इस बीच में कोई भी अवकाश नहीं रहेगा फर्स्ट पेपर से सेकंड पेपर तक। आइए अब यहाँ पर देखते हैं, परीक्षा का आयोजन केवल कंप्यूटर आधारित परीक्षा सीबीटी विधि से किया जाएगा। ugc नेट की परीक्षा में सम्मिलित होने के इच्छुक अभ्यर्थी विस्तृत जानकारी हेतु राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी की वेबसाइट पर 1 मार्च से उपलब्ध ugc नेट की सूचना बुलेटिन को देख सकते हैं।
ugc net june 2019 की परीक्षा में सम्मिलित होने के इच्छुक अभ्यर्थियों को 1 मार्च से 30 मार्च 2019 के मध्य ऑनलाइन आवेदन करना आवश्यक है। परीक्षा शुल्क का भुगतान 1 अप्रैल 2019 तक ऑनलाइन किया जा सकता है। <clears throat> अब थोड़ा सा इसमें जो है चर्चा करते हैं। देखिए, आपने हिंदी को पढ़ लिया, अब इंग्लिश को केवल जो है इसको हम इसका सीन दिखा देंगे और इस पर जो है हम डिस्कस करते हैं। देखिए, अब दिसंबर 2018 में जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा UGC NET की परीक्षा आयोजित की गई थी और अभी जो जून में जून में जो परीक्षा आयोजित होगी उसमें क्या अंतर है? इसमें केवल एक ही अंतर है कि फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर में बीच में 10 से 15 मिनट कुछ हल्का सा समय दिया गया था ताकि आप जो है थोड़ा सा फ्रेश कर सकें, या आपको बाथरूम जाना हो या आप अपने मुंह को धोना हो, इस तरह इस तरह के छोटे-छोटे जो काम हुआ करता था वह अब नहीं कर पाएंगे। दूसरा चीज़ें ये है कि क्वेश्चन का जो पैटर्न है, number of questions, marks same to same है। Duration first shift, duration second shift में भी कोई अंतर नहीं है। अब बात उठ रही है कि ये टेस्ट जो है कंप्यूटर, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर होगा, जैसे दिसंबर में हुआ था। लेकिन, लेकिन दोनों में जो आ, क्या है उसमें क्या, क्या, क्या बदलाव करने की ज़रूरत है एनटीए को। मैं मेरे चैनल के माध्यम से 1,23,000 सब्सक्राइबर जो मेरे हैं उनको भी और भी जो अन्य लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी का जो ये प्रयास है वो सबसे बेहतर प्रयास है। क्या बेहतर लगा कि उन्होंने, देखिए, इसके पहले एक नोटिस निकाला था और कहा था कि हम 1 मार्च को नोटिफिकेशन जारी करेंगे, लेकिन अट्ठाईस फर-, 28 फरवरी को ये जारी कर दिया। और दिसंबर में भी सेम टू सेम यही था। और उन्होंने कहा था कि हम 10 जनवरी को दो, 10 जनवरी 2019 को हम रिजल्ट निकालेंगे, 5 जनवरी को रिजल्ट निकाल दिया। ये, ये बहुत अच्छी, अच्छी खबर है, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड होने से ये, ये बहुत ही आसान हो जाता है परिणाम निकालने में। परिणाम तो ठीक है, ये एक प्रक्रिया है, लेकिन जो एनटीए ने दिसंबर 2018 में जो गलतियां की थी उसको कभी भी दोहराए नहीं। चूँकि ये जो परीक्षा आयोजित किए जा रहा है वो छात्रों के हित के लिए है। आप, आपको छात्रों को थोपना नहीं है, बल्कि छात्र को आसान हो ये रीति को अपनाना है। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि क्वेश्चंस का पैटर्न सरल रखा जाए, लेकिन मैं ये कर रहा हूँ जो परीक्षा आयोजित करेगा, जो फिजिकल आपकी जो अरेंजमेंट है वो बेहतर हो। जैसे कि आप क्वेश्चन पेपर में हिंदी और इंग्लिश को एक साथ दिखाएं, स्क्रॉल करना ना पड़े, एक कंप्यूटर में टोटल पूरा एक एक चीज दिखाई दे, हम ये चाहते हैं। बहुत बड़ा बड़ा फोन में कर देंगे लेकिन स्क्रॉल करना पड़े और उसको हिंदी को एक बार करना पड़ेगा, इंग्लिश को एक बार करना पड़ेगा, ऐसा नहीं। हिंदी इंग्लिश को दोनों एक साथ रखें, लेफ्ट में और राइट में। चाहे तो पहले इंग्लिश को रख दें, बाद में हिंदी को रख दें, या पहले हिंदी को रख दें या इंग्लिश को रख दें, स्क्रॉल करना ना पड़े। दूसरी बात यह है कि सेटर से आप कहिए, सेटर से आप कहिए कि आप जो क्वेश्चन पूछेंगे वो क्वेश्चन का आंसर का रिकॉर्ड होनी चाहिए आपके पास में, उसकी सबूत होनी चाहिए। यहाँ पर आप अपने माइंड से एक क्वेश्चन बनाएंगे और उसका आंसर आप अपने हिसाब से देंगे, और दूसरे दूसरे जो किताब हैं, जो ऑथेंटिक किताब है, उसमें आंसर कुछ और होगा, और आपके माइंड के हिसाब से जो आंसर आपने चुनेंगे जो छात्र हित में नहीं माना जाएगा। यानी कि उनसे सबूत मांगिए। पेपर पेपर सेटिंग के पहले जब पेपर सेटिंग हो रहा हो, जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जिसका ऑप्शन जहां पर भी है, वो बुक का नाम, पृष्ठ क्रमांक सब उल्लेख कर दे, यानी कि हमको ना दे, एनटीए को दे। तीसरी बात, कोई विवादित प्रश्न या विवादित उत्तर इस परीक्षा में आयोजित ना, मतलब पेपर सेटिंग में या क्वेश्चन पेपर में शामिल ना किया जाए। तीसरी बात, परीक्षा केंद्र ऐसा चुना जाए कि उनका इंटरनेट का जो इंटरनेट है वो ठीक ठाक चलता हो। दूसरी बात, कंप्यूटर ठीक हो, कीबोर्ड माउस ठीक चल रहा हो। चौथी बात कि आपके पास में संसाधन इतना अच्छा हो कि बच्चों को ऐसे सेंटर में जाना जाना पड़ता है जहाँ पर आप न तो वहाँ पर कोई ऑटो मिलता है, न तो बस की सुविधा है, न तो जाने की सुविधा है, न तो पानी पिया जा सकता है, न तो वहाँ पर ठहरा जा सकता है। तो सेंटर ऐसा हो कि वो स्टूडेंट के पहुँच में हो और उनको मार्ग प्रशस्त भी करें। तो इस तरह की छोटे छोटे बातें यदि आप ध्यान रखते हैं तो सबसे बेस्ट रहेगा। आप स्टूडेंट से suggestion मांगिए ना, एनटीए एनटीए से मेरा निवेदन है कि स्टूडेंट से suggestion मांगिए कि जो दिसंबर 2018 में आयोजित हुआ था एग्जाम, उसका जो है आप आप क्या सोचते हैं, उसमें क्या बदलाव होना चाहिए।
अभी भी बुलेटिन में स्पष्ट लिख दें कि एक हज़ार रुपया वाला जो मामला है, पर क्वेश्चन चैलेंज करने का एक हज़ार रुपया, वो ठीक नहीं है। हम यहाँ पर एग्जाम का, एग्जामिनेशन का हमने फीस दे चुका है और चैलेंज करने का आप इतना भारी भरकम पर क्वेश्चन नहीं, बल्कि वो पचास क्वेश्चन भी दे, एक हज़ार रुपये रखे ना, एक हज़ार देने तैयार है। फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर में से पूछिए कि पांच क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं पूछ सकते, दो क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं पूछ सकते या चार क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं पूछ सकते, आप रखिए ना। लेकिन पर क्वेश्चन का एक हज़ार रुपया का जो फीस रखा गया था दिसंबर दो हज़ार अठारह में, वो उचित नहीं लगता था। तो आप इस तरह की व्यवस्था करें, स्टूडेंट से suggestion लें और एक बेहतर परिणाम दें, एक बेहतर विश्वसनीयता के साथ में बच्चों के आवश्यकता के अनुरूप, उनके जो सोच है उसके अनुरूप एग्जाम एग्जामिनेशन आयोजित किया जाए। हम क्वेश्चन पर कभी चैलेंज नहीं कर रहे हैं, हम ये नहीं कर रहे हैं कि क्वेश्चन सरल है, कठिन है, क्या है, कैसा है। ये तो पेपर सेटर की नीतियां हैं कि पेपर क्वेश्चन का पेपर कैसा हो, आउट ऑफ कोर्स क्वेश्चन न दें, विवादित प्रश्न न दें। दूसरा चीज़ है, इस बार जो आपके सिलेबस दिया हुआ है, जैसे फर्स्ट पेपर में प्रत्येक यूनिट में पांच क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो प्रत्येक यूनिट से पांच क्वेश्चन पूछिए ना आप। दस यूनिट रखे हो, हर यूनिट में पांच क्वेश्चन। क्या हो रहा है कि फर्स्ट शिफ्ट में आप डाटा इंटरप्रिटेशन को एक क्वेश्चन पूछा, वही सेकंड शिफ्ट में आप आठ क्वेश्चन पूछ रहे हैं। ये कौन सी बात हुआ? कोई रिसर्च एप्टीट्यूड को आठ क्वेश्चन पूछ रहे हैं और कहीं पर केवल दो क्वेश्चन पूछ रहे हैं। टीचिंग एप्टीट्यूड किसी का बहुत ही सरल है और किसी का सबसे कठिन है। ऐसा नहीं होना चाहिए। सरल और कठिन का मिश्रण होना चाहिए, सरल और कठिन का सब में मिश्रण होना चाहिए। इतना परसेंट ये रखे, इतना परसेंट ये रखे, इतना परसेंट ये रखे, इतना परसेंट ये रखे। तो इस तरह का यदि व्यवस्था करते हो तो आपके लिए बेहतर होगा, अन्यथा स्थिति में फिर विवाद का कारण बनेगा। साथियों, आपको ठीक लगा हो मेरा suggestion तो आप ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा और मुझे बताइएगा कि हमें क्या करना चाहिए। Thank you, नमस्कार।